हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Unienzyme Syrup के बारे में। जी हाँ, ये जो Unienzyme Syrup है ना, खासकर आपके पेट के लिए बनाई गई सिरप है जो कि आपके पाचन शक्ति को बढ़ाती है, साथ ही साथ भूख को बढ़ाने में इसका बहुत ही अच्छा रोल होता है, खाना को पचाने का काम करती है, वजन को भी बढ़ाने का काम करती है और भी इस सिरप के, इस एंजाइम सिरप के, डाइजेस्टिव एंजाइम सिरप के बहुत ढेरों फायदे देखने को मिल जाते हैं। तो आज हम जानेंगे इस Unienzyme Syrup के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट, ऐसी क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Unienzyme Syrup के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात करें ना तो क्या-क्या चीज मिली होगी। डायस्टेज, जी हाँ, डायस्टेज भी एंजाइम होता है जो कि 50 एमजी और पेप्सिन ये भी एंजाइम है जो कि 10 एमजी, ये दोनों कंटेंट के द्वारा ये बनाई जाती है। यूनिकेम लेबोरेटरीज लिमिटेड इसको बनाने का काम करती है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक बॉटल जो दो सौ एम एल की बॉटल आती है ना, उसकी कीमत लगभग एक सौ सत्ताईस रुपये, यानी कि रेट भी इसका बहुत नॉर्मल ही रहता है, एक सौ सत्ताईस रुपये में आ जाती है। बाकी बात करेंगे यूजेस की, तो जैसा कि हमने बताया एक डाइजेस्टिव डिसऑर्डर में यूज हो जाने वाली ये सिरप होती है। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है उसमें दी जाती है, भूख की कमी होती है तो भूख को बढ़ाने का काम करती है, साथ ही साथ पैंक्रिएटिक इंसफिशिएंसी है, इरिटेशन है, मतलब कुल मिला जुला के पेट में दर्द हुआ है ना, इंडाइजेशन की जो समस्या होती है उसके सिम्टम में क्या है, पेट में दर्द हुआ, बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन हो गया, भूख की कमी हो गई, इन सभी चीज़ों में आपका ये Unienzyme Syrup चलाई जाती है और आपका राहत दिलाने का काम करती है, भूख को बढ़ा करके आपके पाचन को अच्छा करने का काम ये Unienzyme Syrup बहुत अच्छे तरीके से कर देगी, यही इसका उपयोग होता है। बाकी अगर हम इसके काम करने का तरीका बताएं तो इसमें दो कंटेंट, डायस्टेज मिला है, पेप्सिन मिला है, दोनों का अपना अपना रोल होता है। डायस्टेज एक स्टार्च हाइड्रोलाइजिंग हो या एमाइलोलेक्टिक एंजाइम होता है जो कि एक तरीके से स्टार्च का ब्रेकडाउन करता है। देखिए अब इसमें डायस्टेज है, पेप्सिन है, तो भैया डायस्टेज आपके स्टार्च का ब्रेकडाउन करेगा और पेप्सिन पे आपका प्रोटीन का ब्रेकडाउन करेगा। तो सिंपली अगर बात करते हैं तो ये भैया स्टार्च को सिंपल शुगर में यानी माल्टोज में ब्रेकडाउन करेगी, जिससे आपका आसानी से कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन इन सब के डाइजेशन में डायस्टेज एंजाइम रोल करेगा। तो भैया एंजाइम ही आपके खा-, खाने को अच्छे से पका रहा है, पाचन शक्ति अच्छे से कर रहा है, पचा रहा है। पेप्सिन की बात कर लें, प्रोटियोलिटिक एंजाइम है, प्रोटीन को डाइजेशन में, अ, हेल्प करता है, प्रोटीन का ब्रेकडाउन कर देता है स्मॉलर प्रोटीन में, अमीनो एसिड में, जिससे क्या होता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन इन सभी चीज़ों का डाइजेशन भी अच्छे से होगा। तो इस प्रकार से जो डायस्टेज और पेप्सिन मिला है आपके कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन सारी चीज़ों का डाइजेशन अच्छे से करेगा, पाचन अच्छे से करेगा, ओवरऑल आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाने का काम ये दोनों कर दिए। बाकी अगर हम बात करते हैं भाई इसके डोजेस, सही डोज क्या होगा, तो भैया कोशिश कीजिए एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, क्योंकि डॉक्टर आपकी डोज आपकी कंडीशन के हिसाब से बताते हैं, वैसे लोगे तो ज़्यादा सही है। इस्तेमाल करने से पहले इसको अच्छे से सेक जरूर करें, और अगर आपको खुद से लेना है तो पाँच से दस एम एल दिन में दो बार ले सकते हो, पाँच से दस एम एल से ज़्यादा आपको नहीं लेना है। बाकी अगर बात करेंगे भैया प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है, तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से बार बार ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। बच्चों की पहुंच से दूर रखें, अगर पिलाना भी है तो खुद की देख रेख में पिलाएं, और <coughs> इसको ग्लास ऑफ वाटर के साथ आप सॉल्व कर सकते हो। खाने के बाद अगर खाओगे लोगे इसे तो अच्छा असर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो डायबिटिक पेशेंट है, है ना, तो उनके लिए थोड़ा सा प्रिकॉशन है, क्योंकि इसमें शुगर है, सुक्रोज है, तो वो डॉक्टर की सलाह के बाद ही लें। बाकी अगर हम बात करेंगे साइड इफेक्ट, देखिए साइड इफेक्ट कब होगा, जब आपने डॉक्टर से सलाह नहीं ली, आपने ओवरडोज ले लिया या आपको सूट नहीं किया, तो थोड़ा बहुत जी मचलाना, पेट में दर्द, डायरिया की समस्या, पेनफुल यूरिनेशन, ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, जो कि रेयर है। सही तरीके से इस्तेमाल करने पे शायद ये चीज़ें नहीं हुई। बाकी ये प्रिकॉशन ध्यान देना है, डोजेस भी हमने बता दिया इसका कैसे काम करता है, कितना की आती है, क्या क्या मिला होता है, और ये मतलब इस Unienzyme Syrup के बारे में हमने आपको संपूर्ण जानकारी दी। उम्मीद होगी इसकी जानकारी समझ में आई होगी। इसी तरीके से ढेरों टैबलेट, कैप्सूल, ऑइंटमेंट, जेल, सिरप वगैरह की जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। एक बार प्लेलिस्ट वगैरह को विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो सीखने मिला तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। आप कहाँ से वीडियो देख रहे हो उसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.